नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई investment जानकारी के साथ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक्सिस की एक शानदार स्कीम के बारे में। दोस्तों, यह स्कीम नवंबर 2013 में स्टार्ट हुई थी, तब से लेकर अब तक इस स्कीम ने जबरदस्त return दिया है। दोस्तों, यह स्कीम उन लोगों के लिए काफी बढ़िया रहेगी जिन लोगों के पास हर महीने रेगुलर इनकम आती है। दोस्तों, इस स्कीम का नाम है Axis Small Cap Fund Direct Plan. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे और हम देखेंगे कि अगर आप इस स्कीम में निवेश करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के return की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम return है सत्ताईस दशमलव चार शून्य प्रतिशत, जो कि एक शानदार return है। दोस्तों, अगर हम पिछले पांच साल की बात करें तो पिछले पांच साल में इस स्कीम ने तेईस दशमलव तीन एक प्रतिशत return दिया है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस स्कीम का return है छत्तीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने पिचासी दशमलव तीन सात प्रतिशत return दिया है, जो कि एक शानदार प्रदर्शन है। दोस्तों, Mutual Funds में निवेश करना बहुत फायदेमंद साबित होता है क्योंकि Mutual Funds का पैसा Share Market में निवेश किया जाता है। दोस्तों, आजकल भारतीय शेयर बाजार भी अपने ऑल टाइम हाई पर है और यहां से भी Share Market के अंदर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। यही वजह है कि आजकल बहुत सारे लोग Mutual Funds में निवेश कर रहे हैं ताकि आने वाले टाइम में वो एक जबरदस्त प्रॉफिट बना सके। दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप इस स्कीम में निवेश करते हैं तो यह स्कीम आपको कितने समय में कितना प्रॉफिट दे सकती है। लेकिन इससे पहले हम इस स्कीम की कुछ महत्वपूर्ण डिटेल्स जान लेते हैं। दोस्तों, Axis Small Cap Fund एक इक्विटी कैटेगरी का Mutual Fund है। इक्विटी Mutual Fund वो होते हैं जो फंड Share Market में निवेश करते हैं। Axis Small Cap Fund के एनएवी की बात करें तो ये अभी सड़सठ दशमलव छह चार रुपये चल रहा है। एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू। दोस्तों, एनएवी किसी भी Mutual Fund का यूनिट प्राइस होता है। इस फंड में मिनिमम investment आप SIP के जरिए पाँच सौ रुपये और लमसम अमाउंट आप पाँच हजार रुपये मिनिमम कर सकते हैं। Axis Small Cap Fund के फंड साइज की बात करें तो सात हजार तीन सौ तीन करोड़ रुपए का फंड साइज है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें इसके एक्सपेंस रेशियो की तो वो है शून्य दशमलव तीन आठ प्रतिशत का। एक्सपेंस रेशियो किसी भी Mutual Fund का खर्चा होता है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के पोर्टफोलियो की बात करें तो इसके मेन शेयर है जहां पर आपका पैसा निवेश किया जाता है वो है Tata Elxsi, Galaxy Surfactants, Brigade Enterprises, JK Lakshmi Cement, CCL Products, I Narayana Hrudayalaya, Fine Organic Industries, Cheplast Sanma, PNC Infratech, Krishna Institute of Medical Sciences आदि। कई सारी अच्छी कंपनी पोर्टफोलियो में दिखती है जो काफी अच्छा है। दोस्तों, ये तो बात हुई इस स्कीम की डिटेल्स की। दोस्तों, Mutual Funds में निवेश करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है SIP यानी सिस्टमेटिक investment प्लान, जिसमें आप अपनी सुविधा के अनुसार आरडी की तरह अलग अलग किश्तों में एक फिक्स्ड अमाउंट जमा कर सकते हैं। दूसरा होता है लमसम का। इसके अंदर आप एक बार एफडी की तरह पैसे जमा करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों, दोनों ही स्कीम में आपको जबरदस्त फायदा होता है। दोस्तों, अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में पाँच सौ रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, या फिर आप एक साथ इस स्कीम में पचास हजार रुपये लमसम Invest करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मिल जाएगा।
दोस्तों, सबसे पहले हम SIP को कैलकुलेट कर लेते हैं। अगर आप इसके अंदर पाँच सौ रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं और यहाँ पर आपको रिटर्न मिलता है सत्ताईस प्रतिशत का, और आप इस SIP को पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको जो एस्टिमेटेड रिटर्न मिलेगा वो होगा तैंतीस हजार छह सौ पच्चीस रुपये का। तीस हजार रुपये आप इसके अंदर जमा करेंगे और आपकी टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की पांच साल के बाद वो तिरसठ हजार छह सौ पच्चीस रुपये की होगी। दोस्तों, अगर आप पाँच सौ रुपये की SIP को दस साल के लिए कंटिन्यू रखते हैं तो यहाँ पर एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा दो लाख पैंतालीस हजार चार सौ दस रुपये का। साठ हजार रुपये आप इसके अंदर जमा करेंगे और आपकी टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की दस साल बाद वो तीन लाख पाँच हजार चार सौ दस रुपये की होगी। दोस्तों, अगर आप इस पाँच सौ रुपये की SIP को पंद्रह साल के लिए जारी रखते हैं तो यहाँ पर एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ चौबीस रुपये का। नब्बे हजार रुपये आप इसके अंदर जमा करेंगे और आपकी टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की पंद्रह साल बाद वो बारह लाख चौबीस हजार दो सौ चौबीस रुपये की होगी। दोस्तों, अगर आप इस पाँच सौ रुपये की SIP को बीस साल के लिए जारी रखते हैं तो यहाँ पर एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा पैंतालीस लाख पचानवे हजार आठ सौ बयालीस रुपये का। एक लाख बीस हजार रुपये आप इसके अंदर जमा करेंगे और आपकी टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की बीस साल बाद वो सैंतालीस लाख पंद्रह हजार आठ सौ बयालीस रुपये की होगी। दोस्तों, अगर आप इस पाँच सौ रुपये की SIP को पच्चीस साल के लिए जारी रखते हैं तो यहाँ पर एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो होगा एक दशमलव सात आठ करोड़ रुपए का। एक लाख पचास हजार रुपये आप इसके अंदर जमा करेंगे और आपकी टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की पच्चीस साल बाद वो एक दशमलव आठ शून्य करोड़ रुपए की होगी। दोस्तों, ये तो बात हुई SIP की। अब देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में लमसम एक साथ पचास हजार रुपए Invest करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मिल जाएगा। अगर आप इस स्कीम में पांच साल के लिए पैसे Invest करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो एक लाख पंद्रह हजार एक सौ बानवे रुपए का होगा। पचास हजार रुपए जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे वो एक लाख पैंसठ हजार एक सौ बानवे रुपए होंगे। दोस्तों, अगर आप इस स्कीम में पचास हजार रुपए को दस साल के लिए Invest करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो चार लाख पचानवे हजार सात सौ सड़सठ रुपए का होगा। पचास हजार रुपए जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे वो पांच लाख पैंतालीस हजार सात सौ सड़सठ रुपए होंगे। दोस्तों, अगर आप इस स्कीम में पचास हजार रुपए को पंद्रह साल के लिए Invest करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो सत्रह लाख तिरपन हजार एक सौ पच्चीस रुपए का होगा। पचास हजार रुपए जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे वो अठारह लाख तीन हजार एक सौ पच्चीस रुपए होंगे। दोस्तों, अगर आप इस स्कीम में पचास हजार रुपए को बीस साल के लिए Invest करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो उनसठ लाख सात हजार दो सौ इकतीस रुपए का होगा। पचास हजार रुपए जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे वो उनसठ लाख सत्तावन हजार दो सौ इकतीस रुपए होंगे। दोस्तों, अगर आप इस स्कीम में पचास हजार रुपए को पच्चीस साल के लिए Invest करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो एक दशमलव नौ छह करोड़ रुपए का होगा। पचास हजार रुपए जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे वो एक दशमलव नौ सात करोड़ रुपए होंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार इस फंड स्कीम में आप निवेश करके एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों, एक बात और, इस स्कीम में फिक्स्ड डिपॉजिट की तरह कोई लॉक इन पीरियड नहीं है। आप जब चाहे अपना पैसा निकाल सकते हैं। दोस्तों, अब बात आती है कि आपको निवेश कैसे करना है, तो इसके लिए दोस्तों आपके पास तीन तरीके होते हैं। एक तो आप किसी ब्रोकर के थ्रू निवेश कर सकते हैं और दूसरा आप फंड कंपनी की वेबसाइट से निवेश कर सकते हैं।
और तीसरा होता है दोस्तों घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। तो दोस्तों अगर आप घर बैठे मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है Upstox का, उस पर क्लिक करके आप अपना Demat Account Open करके इस स्कीम में Invest कर सकते हैं। और इस प्रकार डायरेक्ट Invest करके आप एक दशमलव पाँच प्रतिशत तक का ब्रोकरेज एक्सपेंस बचा लेंगे। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आप Personal Finance से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.moneymanch.com पर भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। धन्यवाद।